आईसीसी ने कर दिया है रैंकिंग को अपडेट और जब से रैंकिंग अपडेट हुआ है, Babar आज़म को बहुत ही बड़ा झटका लगा है, पाकिस्तानी टीम को झटका लगा है और वहीं टीम इंडिया को काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है। चलिए बताते हैं पूरा कि किस प्रकार से अपडेट किया गया है। अभी काफ़ी समय से Babar आज़म जो है रैंक वन में थे ओडीआई क्रिकेट में, बल्लेबाजी में Babar आज़म नंबर वन पे थे और वहीं लगातार जो Shubhman Gill हैं वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे, लेकिन Shubhman Gill का जो पॉइंट्स है वो अपडेट नहीं किया जा रहा था और Shubhman Gill दो अंक जो थे, दो पॉइंट्स जो थे वो पीछे थे Babar आज़म से। और वहीं अगर बॉलिंग में भी अगर बात की जाए तो बॉलिंग में जो है वो शाहीन अफरीदी जो है वो नंबर वन पे थे और उनका भी पॉइंट्स अपडेट नहीं किया गया था। जैसे ही पॉइंट्स अपडेट किया गया, Shubhman Gill नंबर वन पे आ गए। रैंकिंग में Shubhman Gill जो है नंबर वन पे आ गए। Shubhman Gill का जो पॉइंट्स है वो 830 पॉइंट्स है। Babar आज़म अभी दूसरे नंबर पे है। Babar आज़म का जो पॉइंट्स है 824 है और विराट कोहली का भी काफ़ी ज़्यादा रैंकिंग जो है वो प्लस हो गया, क्योंकि विराट कोहली सातवें नंबर थे पे थे, सातवें नंबर से विराट कोहली चौथे नंबर पे आ गए हैं और विराट कोहली का जो पॉइंट्स है सात सौ सत्तर, सात सौ सत्तर पॉइंट्स है और वहीं Shubhman Gill का 830 पॉइंट है और Shubhman Gill रैंक वन आ गए, यानी ओडीआई के नंबर वन बल्लेबाज जो है वो Shubhman Gill बन चुके हैं। वहीं ओडीआई के जो गेंदबाज नंबर वन है वो मोहम्मद Siraj बन चुके हैं। मोहम्मद Siraj का जो है वो 709 पॉइंट है और वहीं दूसरे नंबर पर केशव महाराज हैं, केशव महाराज का छः सौ चौरानवे पॉइंट है। तो इंडिया का काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है। जैसे ही रैंकिंग अप हुई है, रैंकिंग जैसे ही अप हुई है तो Shubhman Gill जो है नंबर वन पे आ गए हैं और वहीं ओडीआई में बल्लेबाजी में Shubhman Gill और गेंदबाजी में मोहम्मद Siraj नंबर वन पे आ गए हैं। तो वहीं टी ट्वेंटी में जो सूर्या है, सूर्या नंबर वन बल्लेबाज हैं और वहीं टेस्ट क्रिकेट में रविचंद्रन अश्विन नंबर वन बल्लेबाज हैं और रविंद्र जडेजा की बात की जाए तो नंबर वन ऑलराउंडर हैं। तो जैसे ही अभी रैंकिंग अपडेट हुआ है तो तीनों फॉर्मेट में टीम इंडिया का काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है और वहीं तीनों फॉर्मेट में नंबर वन टीम जो है वो टीम इंडिया है, टेस्ट में भी और ओडीआई क्रिकेट में भी और साथ में टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी, तीनों फॉर्मेट में नंबर वन में टीम इंडिया है। टीम इंडिया को काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है जैसे आईसी, आईसीसी का रैंकिंग अप हुआ है, क्योंकि सब लोग जो हैं, सब लोग चाह रहे थे कि जल्द ही पॉइंट्स जो हैं वो अपडेट किया जाए और आईसीसी का जो रैंकिंग है उसको अपडेट किया जाए, लाया जाए कि आखिरकार एक्चुअल में अभी कौन नंबर वन है। क्योंकि ये जो Shubhman Gill ने बिरानवे रनों की पारी खेली थी उसके बाद Shubhman Gill का जो रैंक है वो काफ़ी ज़्यादा अप हुआ और Shubhman Gill नंबर वन पे आ चुके हैं। 830 पॉइंट है, छः पॉइंट Babar आज़म का कम है। वहीं अगर Shubhman Gill लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो नंबर वन पे रहेंगे और वहीं विराट कोहली अगर दो शतक और लगा देते हैं, लगातार अगर और दो शतक लगा देते हैं तो विराट कोहली नंबर वन पे आ जाएंगे। और मोहम्मद Siraj का जो पॉइंट्स है वो काफ़ी अच्छा है, सात सौ नौ पॉइंट्स है और वहीं केशव महाराज का छः सौ चौरानवे है। तो दोनों के बीच जंग लगी हुई रहेगी, लेकिन अभी ओडीआई क्रिकेट में नंबर वन जो बल्लेबाज हैं वो Shubhman Gill हैं और नंबर वन गेंदबाज जो है वो मोहम्मद Siraj हैं। अब इन दोनों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और क्रिकेट वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छा गेंदबाजी करी Siraj ने श्रीलंका के खिलाफ। उसके कारण श्रीलंका के खिलाफ के बाद Siraj ने और सारे विकेट लिए और Siraj का जो रैंकिंग है वो अप, अप हुआ और Shubhman Gill लगातार काफ़ी सारे रन बना रहे हैं इस वर्ल्ड कप में। तो Shubhman Gill का जो भी रैंक है वो अप हो रहा है और विराट कोहली को भी फायदा मिला है। चौथे नंबर पे, सातवें नंबर से चौथे नंबर पे आ चुके हैं और विराट कोहली एक इकलौते ऐसे प्लेयर हैं जो सबसे लंबे समय तक नंबर वन के पायदान पे रहे हैं तीनों फॉर्मेट में। तो चलिए आज इस बस इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।